Wurtz Fittige Reaction, ठीक है। अब जैसे wurtz reaction पढ़ी वैसे ही आपने फिटिग भी पढ़नी है, बट उसमें थोड़ा सा चेंजेस हैं, ठीक है। क्या चेंजेस है, बहुत ही इजी रिएक्शन है यार, एक बार देख लो बस। तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, जैसे वुड्स में हमें बच्चों क्या लेना होता था, C S three B R है ना, plus twice of N A और प्लस ऐसे यहाँ पर, यहाँ पर हमें क्या लिया एलिफेटिक, यहाँ पर हम ले लेंगे क्या एरोमेटिक। एरोमेटिक का मतलब होता है क्या, बेंजीन की एरोमेटिक रिंग यहाँ पर होनी चाहिए, लाइक this, बस। बाकी सब चीजें सेम है। ईथर क्या होगा, twice of N A B R C S three single bond, कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। ऑफकोर्स एल्को एल्केन नहीं है, ठीक है, एरोमेटिक वाला पार्ट है, बट फिर भी कहीं मैंने किसी, अ, सिलेबस में लिखा देखा था तो मैंने उसको बता दिया। It is clear ना, ठीक है। तो सबसे पहले कैसा मैकेनिज्म देखनी है, आप मैकेनिज्म भी देख सकते हो, छोटी सी है। सपोज मेरे पास सबसे पहले क्या है, ये जनरल ले लेते हैं, ठीक है, एक्स ले लिया प्लस सोडियम, आपको पता है टूटेगा है ना, एक्स निगेटिव ये पॉजिटिव, पॉजिटिव को सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन देके न्यूट्रल कर देगा, ये हो जाएगा और प्लस एन ए एक्स बन जाएगा। देख लीजिए एक बार स्टेप फर्स्ट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऑफ कोर्स नहीं है। अब जैसे इसको रिड्यूस किया इसने, वैसे इसको भी कर सकता है, किसको, C S three B R plus N A. N A क्या करेगा, निगेटिव निगेटिव इलेक्ट्रॉन लेके आया, प्लस चार्ज, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा तो न्यूट्रल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी एस थ्री रेडिकल और प्लस एन ए बी आर, दोनों रेडिकल आपस में कंबाइन हो जाएंगे, प्लस क्या बन जाएगा, आपस में बॉन्ड बना लेंगे, कुछ इस तरीके से इसका प्रोडक्ट बन जाएगा। देख लीजिए आप, क्लियर है, ओके। चलिए, तो ये था बच्चों हमारा wurtz reaction और wurtz Fittige Reaction. इसको हटा देते हैं। अब हेडलाइन है बच्चों आप लोग Kolbe Electrolysis इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Kolbe's electrolytic method, ठीक है, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड। क्या करना है आपको इसमें, बहुत सिंपल है यार, ठीक है। आपको क्या करना होता है बताता हूं। आपको यहां पर लेना होता है बच्चों कोई सॉल्ट, किसका, कार्बोक्सिलिक एसिड का। मैंने यहां पर सोडियम सॉल्ट ले लिया लाइक this, ठीक है। और इसका बच्चा यहां पर मैंने कर दिया इलेक्ट्रोलिटिक इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस तो I hope so आपको पता ही होगा क्या होता है। तो यहां पर हमारा बनता है एल्केन, प्लस बनता है twice of C O two, plus हमारा बनता है एन ए ओ एच, और प्लस हमारे यहाँ पर बनती है क्या, एच टू। बैलेंस करना हो तो देख लीजिएगा, ये बन जाते हैं हमारे प्रोडक्ट। क्लियर है, देख लीजिए अच्छे तरीके से देख लीजिए, नो प्रॉब्लम, ओके, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं इसकी मैकेनिज्म, ये कैसे हुआ। देखिए सबसे पहले जब आप इसको इलेक्ट्रोलाइज करोगे, पहले आप इसको तोड़ोगे, ठीक है। सपोज आपने इसको डाल दिया सॉल्वेंट में, ये ब्रेक हो जाएगा, बन जाएगा R C O O negative और प्लस एन ए पॉजिटिव, हो जाएगा कन्वर्ट ना, हो जाएगा। Then अब क्या होगा बताओ, अब हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलिटिक प्रोसेस है, ऑब्वियस आपको पता है, दो यहाँ पे इलेक्ट्रोड्स यूज होते हैं, एक एनोड और एक कैथोड, ठीक है। तो एनोड, अब आप आ जाओ कहां पर, एट एनोड। एनोड में क्या होता है बच्चों, ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है, इसको याद रखें आप लोग। तो एनोड, अब, अब मुझे आप बताइए, एनोड में जनरली यहाँ पर प्लस चार्ज होता है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोड है एनोड। तो इन दोनों स्पीशीज में से, आयनिक स्पीशीज में से कौन सी स्पीशीज एनोड की तरफ अट्रैक्ट होगी बताइए। आपको समझ में आ रहा है, एनोड में पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिवली चार्ज रॉड है, वो क्या है, एनोड। पॉजिटिव चार्ज है तो उसके पास कौन आना चाहिए, नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज। तो आप नेगेटिव चार्ज वाली रिएक्शन यहां पर कर देंगे लाइक this, ठीक है। ये आया। फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्या करेगा, अगर बैलेंस करके चलना है तो यहाँ पे टू लगा दीजिए। तो इसके पास क्या है, ऑक्सीजन का माइनस चार्ज, मतलब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, टू इलेक्ट्रॉन है, मतलब वन इलेक्ट्रॉन पेयर है। ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर देगा, दो है तो दो हो जाएंगे फिलहाल, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर देगा, क्या बन जाएगा, R C double one O और ओ, ओ के पास क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन ईच गया है तो एक इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, मतलब रेडिकल्स बन जाएंगे। क्या बन जाएगा यहां पर बच्चों, रेडिकल। क्लियर है ना, ये बात समझ में आ रही होगी। अब जो रेडिकल है आपको पता है, हेल्पर कंडीशन अगर आपने पढ़ी है, यूट्यूब में मेरी और वीडियोस भी देखी हैं, तो आपको पता है मैंने होमोलिटिक बॉन्ड फिशन और हेट्रोलिटिक बॉन्ड फिशन जब पढ़ाया था तो उसमें आपको मैंने होमोलिटिक में कंडीशन बताई थी बच्चों, क्या, हेल्पर। उसमें से क्या होती है वो कंडीशन, एक रेडिकल, एक रेडिकल स्पीशीज दूसरे बॉन्ड को भी रेडिकल में ब्रेक कर सकती है। तो क्या हो जाएगा, चलो आप बैलेंस करना, इसको दो लगा दो, इसको भी यहाँ पर माइनस टू इलेक्ट्रॉन कर दीजिए, ठीक है। अब यहां पर भी टू ले लिया मैंने सपोज, तो क्या होगा, ये रेडिकल इस वाले बॉन्ड को भी रेडिकल में ब्रेक कर देगा। कैसे होगा ब्रेक बताओ? ये देखो दो इलेक्ट्रॉन है इस बॉन्ड के अंदर, एक इलेक्ट्रॉन कार आर रख लेगा मतलब कार्बन रख लेगा, और एक इलेक्ट्रॉन ये कार्बन रख लेगा। अब ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन, इसका इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड अनपेयर्ड मतलब दोनों रेडिकल आपस में क्या हो जाएंगे, कंबाइन। आर रेडिकल ऐसे ही छूट जाएगा, प्लस वो कंबाइन होकर क्या बना देंगे, CO2। एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन ऑलरेडी है, एक इसका नया बॉन्ड बन जाएगा तो CO2 बन जाएगी। ठीक है, बैलेंस करना है, टू लगा दीजिए, इसके भी टू लगा दीजिए, इसके भी टू लगा दीजिए। अब इन स्टेप थ्री, अब देखो दो रेडिकल बने हैं ना, R radical plus again R radical आपस में क्या होंगे, कंबाइन हो जाएंगे और क्या बना देंगे, आर सिंगल बॉन्ड आर। क्या है ये, एल्केन है बच्चों, क्या है, एल्केन। यस, क्लियर है ना, बोलो यार। ओके, then हटा देते हैं इसको अब। ठीक है, तो यहां तक तो आपको समझ में आया होगा, आई होप सो। ये कहां पर, ये प्रोसेस कहां पर, ये कभी कभी क्वेश्चन क्या पूछता है पता है कि Kolbe Electrolysis रिएक्शन जो होती है उसमें एल्केन आपको कौन से इलेक्ट्रोड में मिलता है। यस, एल्केन क्या है, इसका मेन प्रोडक्ट एल्केन है, कहां मिला है आपको, एनोड में। तो आप कहोगे सर कहां मिलता है, एनोड में। अब मैं इसको हटा देता हूं। अब आपको लिखनी है रिएक्शन कैथोड। जब आपको नोट करना होता है बच्चों तो आप वीडियो को पॉज करिए और आराम से नोट कर लीजिए, नो प्रॉब्लम। ठीक है, अब यहां पर लिखते हैं हम क्या, एट कैथोड। ठीक है, कैथोड में कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज में कौन सी स्पीशीज आएगी सबसे पहले, पॉजिटिवली चार्ज। ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो घूमे थे वो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे, सोडियम को आके क्या कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे। रिड्यूस करके मतलब उसको प्लस चार्ज को न्यूट्रलाइज कर देंगे। एक एक प्लस चार्ज था, एक इलेक्ट्रॉन आया, न्यूट्रल हो गया। ठीक है, स्टेप टू क्या होगा, स्टेप टू बताइए। अब ये जो सोडियम है ये रिएक्ट करता है वाटर से। ठीक है, इसमें वाटर डाल रखा, बैलेंस करना है, टू लगा दीजिए। ये बना देगा यहाँ पर क्या, NaOH। ठीक है, दो OH निकलेंगे और यहाँ दो H बचेंगे और वो क्या बना लेंगे आपस में मिलके H2 बना लेंगे। तो ये H2 क्या बन जाएगी, गैस रिलीज हो जाएगी। ठीक है, ऐसे बबल्स उठते दिखेंगे आपको इस रिएक्शन में। ये क्वेश्चन भी पहले पूछा गया है कि Kolbe Electrolysis रिएक्शन में हाइड्रोजन कौन से इलेक्ट्रोड में रिलीज होती है, तो बताना पड़ेगा कहां होती है, एट कैथोड, कैथोड में होती है। ठीक है, तो कैथोड में क्या हो जाती है आपकी हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। क्लियर है, यस और नो? ठीक है, तो इसको हटा देते हैं। तो कोल्बे मेथड ये था, बहुत सिंपलेस्ट मेथड था कह सकते हो, बहुत ईजी था, ज़्यादा कोई दिक्कत थी नहीं।